मुझे बार बार लगातार एक ही रिक्वेस्ट आ रही है क्या कि थौर का हैमर बनाओ तो ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों की रिक्वेस्ट को देखता नहीं हूँ यह उसे पूरी करने की कोशिश नहीं करता कोशिश यह रहती है कि मैं फिगर आउट करूँ एक बेस्ट पॉसिबल तरीका कि किस तरिक्ये से उसे बनाया जा सकता है आज मेरे पास तरीका है लेकिन वह बताने से पहले मेरा भी एक चोटा सा रिक्वेस्ट है यह बटन लेक्रे इस पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल नोटिफिकेशन बटन दबाना मत बूलना ताकि जब भी मेरा वीडियो आए आप नोग को प इस पर आपको बहुत सारी डिजाइन्स मिल जाएंगे उसकी अलग-अलग मूवी से तो यू गाइस कें चूज और आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको क्या बनाना है आप थिंगिंगिंग आप मिक्समाच अफ कपल अफ डिजाइन्स तो हैमर के हेड के लिए मैं यूज करूंगा यह प्लास्टिक कैन आप देख सकते हैं कि इसका जो शेप है वो अलमोस्ट थौर के हैमर जैसा ही है तो दिस परफेक्ट बट ओविसली जो यह हैंडल है और यह कैप है यह वर्क नहीं करेगा तो आल कट दिस आउट एन अल ओनली यूस्ट बॉटम हाफ यह हिस्सा और दूसरा हाफ बनाने कले मैं यूज करूंगा एक और कैन सिंपल तो यह आगए हमारे दो हाफ जिनने मैंने कट किया है क्ली यूज अ कटर तो यह दो बॉटम हाफ जो की जूड के इस तरह से बन जाएंगे हैमर का हैड लुकर दाट परफेक्ट डिजाइन बहुत अच्छा लग रहा है आम वरी हापी विद दिस अब इन दोनों को मैं चिपकाऊंगा उज़िग स्टिकी टेप तो लेस्ट आट अल्राइट तो यह हैमर का हैड रेडी हो गया है लुकिंग नाइस और अब बनाते हैं इसका हैंडल तो हैंडल के लिए मैं यूज करूंगा यह टॉट्च अब देख सकते हैं इसका डिजाइन काफी स्लीक है इस पर अच्छा सा एक टेक्ट्चर और पाटन है तो इस इस प और यह हैमर हेड के साथ काफी अच्छा लगेगा लुकित डाइट लुक्स परिटी नाइस और एक और इंट्रेस्टिंग चीज है इस तो हमारा कैन जो है वो ग्लो करने लग जाता है लुक अधाट तो दिस वे इस इंटो अ कूल लांप और नाइट लाइट तो चलिए यहां पर यहां पर लाइट का एक पाटन बन रहा है क्योंकि अभी लाइट बहुत शाप हो गई है पहले इस तरह से मने चेक किया था तो लाइट डिफ्यूज हो रही थी और एक अच्छा ग्लो मिल रहा था बट अभी यह एक अजीब सा पाटन मिल रहा है तो उसकलिए मैं क्या करूंगा यहां पर मैं टेप का एक पीस चिपका दूँगा इससे कि मेरी लाइट डिफ्यूज होगी और शार्प नहीं रहेगी अब अच्छे से लाइट डिफ्यूज हो रही है तो यहां पर हमारे हैमर का जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो रेडी हो गया है बड़ इसको चिपकाने से पहले मैं इस पर थोड़ी और डिटेल्स आट करूंगा ता कि यह थोड़ा और इंप्रेसिव लगे और उसके लिए मैं यूज करूंगा मेरा फेवरेट सूपर इजी तो यूज मेटीरियल फोम शीट तो मैं यह ब्लाक फोम शीट से अपनी रेफरेंस के अकॉर्डिंग शेप्स कट कर रहा हूं और फिर उसे सिल्वर अक्रेलिक कलर से मैं थोड़ा मेटालिक लुग दूँगा ता कि हैमर थोड आल राइट तो सारे पीसे रेडी हो गये हैं अच्छा मेटालिक फिनिश आया है अज यू कन सी तो अब जैसी यह सूख जाएंगे इन्हें में चिपकाऊंगा हैमर पे उसिंग सूपर ग्लू तो लेस्ट दूट आल राइट तो सारे पीसे चिपक गए हैं और हैमर हेड कम्प्लीट हो गया है वैल अलमस्स कम्प्लीट हो गया है सिरफ थोड़े पोर्शन रह गए हैं खाली जहां पर मुझे पैटन आड़ करना है अच्छा फिनिश आया है अब देख सकते हैं सिल्वर अक्रेलिक से काफी मेटालिक लोकार है तो अब इस एरिया में भी मैं एक्रेलिक कलर का एक कोट करूँगा और जब वह वेट है यानि कि जब वह सुका नहीं है तब ही मैं टूथपिक से इसके उपर एक पैटन बना दूँगा तो जो भी पेंट रिमूव होगा उससे लाइट पास होगी और व अल्राइट तो यहां पर भी डीटेलिंग अड़ कर दी है लुकाट इस दान तो इसको सुकने के लिए रख देते हैं और जब तक यह सुक रहे हम टॉर्च के उपर कुछ डीटेलिंग अड़ करते हैं और राइट तो टॉर्च पर यानि हैंडल पर डीटेलिंग के लिए मैं यूज करूँगा यह यहां पर मैंने एक स्ट्रिप को रोल करके चिपका दिया है इससे बनेगा स्ट्राप जो कि मैं लगाऊंगा हमारे हैंडल के पीछे की तरफ और य ऐसे लपीट के इसको चिपका देंगे तो लेस्ट दू दाट ओके तो हमारी लेदर डीटेलिंग भी हो गई है हैंडल काफी अच्छा लग रहा है अब इसको हेड के साथ अटाच करते हैं यह आगया हैमर का हेड लेट इंसर्ट इस अटिस यूगो oh finally our hammer is ready I think this looks pretty awesome now let's turn off the lights and turn this on तो कैसा लगा थोर का हैमर देखो मैं जब भी कुछ बनाता हूं तो मैं कोशिश करता हूं कि मैं उसमें एक छोटा सा मैट ट्विस्ट आड करूं जैसे कि हमने यहां पे थोर के हमर को बनाया है एक नाइट लाइट या फिल लांप की तरह अगर अच्छा लगा है तो प्लीज एक बड़ा सा लाइक देदेना और हो सके तो अपने फ्रेंज के साथ शेयर करना ताकि उन्हें भी हमारे चैनल के बारे में पता चल जाए और अगर आप चाते हैं तो आप मुझे इंस्टेग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं यहां पे मैं पिच्छ और स्टोरीज डालता रहता हूं तो हमारा कनेक्शन जारी रहेगा और हो सके तो कॉमेंट्स में मुझे खुछ सजेशन्स देना आपकी कोई नई रिक्वेस्स हैं तो उसके बारे में बताना अब मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में तिल देन लाइक झालु में खब और सुछ कोईस्ते हूं डंब मैं को अधे खुछ स selv रहेगा आपसेशन्स पहादागा रहेगा मिलूग सर्क मिलुग सर ऑसे उसु कहलेनी संगन्स स्टोरीज स्टेूश्ट अरणिधके स्ट